जय हिंद दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ how to make up the notes और should we make the notes for your preparation part. That is very very important for whosoever is preparing for the competitive exams. बहुत सारे लोगों का डिलेमा ये रहता है कि सर नोट्स कैसे बनाएँ और क्या नोट्स बनाने चाहिए। तो मैं यहाँ पर एक बहुत एक क्लियर कट बात करना चाहूँगा which lot of aspirants are doing but outcome उसका कुछ नहीं होता। सेफेस्ट एग्जाम्पल ये, क्योंकि ये चीज़ मैं भी इस दौर से गुजरा हूँ, तो ये मैंने काफ़ी अपने में ही देखा था किसी टाइम पे। Like I used to go library early in the morning and till evening I used to make the notes. ये ना हम डिसगाइज्ड, जैसे अनएम्प्लॉयमेंट नहीं होता, डिसगाइज्ड पढ़ाई कर रहे होते हैं, सुबह से लेकर शाम तक मैं नोट्स बनाते जा रहा हूँ। एक्चुअल फीलिंग पूरी आ रही है कि मैं बैठ के पढ़ रहा हूँ, लिखता जा रहा हूँ, बस लिखता जा रहा हूँ, लिखता जा रहा हूँ, पढ़ाई की है मैंने, ये फीलिंग पूरी होती है जी ऑनेस्टली। लेकिन अगर जब बाद में डिस्कस करना चाहें मैंने पढ़ा क्या, वो कुछ नहीं याद होता। आप अपने साथ भी ये ट्राई ज़रूर करिए और मेरे को फिर वापस आके कमेंट में बताइए कि हाँ सर ये चीज़ मेरे साथ भी होती थी, होती है। होता क्या, आप पढ़ते जा रहे हो, लिखते जा रहे हो, पढ़ते जा रहे हो मतलब लिखते जा रहे हो। और कई बारी क्लासेस में भी जब हम ऑफलाइन कोचिंग में जाते थे, what you use to do is keep on writing down, keep on writing down the stuff, लिखते जाओ। क्लास में सर बोल रहे हैं वो लिखते जाओ। भाई लिखने थोड़ा आए थे हम क्लास में, हम तो चीज़ों को समझने आए हैं। और आर्ट्स में तो हम सोचते हैं कि भाई नोट्स ही होते हैं, ऐसा नहीं है जी। स्पेशली यूपीएससी के जो पेपर दे रहे हैं, हमें कॉन्सेप्ट समझना है। आर्ट्स में भी कॉन्सेप्ट्स होते हैं, चीज़ों को समझने का तरीका, और टीचर वही है जो आपको तरीका बताए कैसे याद करना, चाहे HISTORY भी हो उसको भी याद करने का तरीका होना चाहिए, और वो बताया जाए बच्चे को कि कैसे याद करना। क्रैमिंग नहीं है, इट्स मोर अबाउट अंडरस्टैंडिंग। और अंडरस्टैंडिंग होती है खुद से पढ़ने से। यहाँ जब किसी के कोचिंग में जा रहे हो टीचर से, तो उसको समझ रहे हो वो जो बात कर रहे हैं। तो फिर नोट्स का रोल कहाँ पे आता है कि नोट्स बनाने कैसे हैं, यही क्वेश्चन था बहुत सारे स्टूडेंट्स का मेरे ऑनलाइन क्लासेस में भी। Please understand what do you mean by notes. First of all, is it like copying of a book? जो लिखा हुआ नोट बुक में उसी को ही कॉपी कर लें तो उसको नोट्स कहेंगे? नहीं। और क्या हम किसी के भी नोट्स फोटो कॉपी करके पढ़ लें वो भी नोट्स ही हो गए? मेरा मानना ये भी गलत है जी।
अगर जो पेपर दे रहा ना, जो इस कंपटीशन के एरा में, उसको ये चीज़ें समझ भी आ रही होंगी। जब आप प्रिपेयर कर रहे हैं ना इस एग्ज़ाम्स के लिए, चीज़ों को समझना बहुत ज़रूरी है और फिर नोट्स बनाना भी उतना ज़रूरी है। लेकिन नोट्स तुम्हारे खुद के शब्दों में होने चाहिए। They should be on your own words. Second thing, they should be very short. ये ना हो कि आप बहुत बड़े-बड़े नोट्स बनाते जा रहे हैं, जो बुक में लिखा उसी को कॉपी करते जा रहे हैं, बस लाल रंग, पीला रंग, हरा रंग, रंग बदल रहे हैं। ये मेजोरिटी का काम है जी। जब नया नया बंदा तैयारी करता है ना, दो हाईलाइटर देता है, एक लाल एक हरा, और दे तेरे दी हाईलाइट पे हाईलाइट, हाईलाइट पे हाईलाइट। यहाँ पर कुछ नहीं है हाईलाइट हुआ हुआ। तरीका क्या है जी, जो पढ़ा बुक में भी पढ़ा ना, उस पैराग्राफ का संक्षेप एक लाइन में आप लिख सकते हो, सच्चाई एक लाइन में ही उसका मीनिंग है। बाकी तो कहानी है राइटर ने भी लिखी हुई है कि ऐसे है वैसे है, ये चीज़ें। Try to make crux of it, उसको हम कहते हैं साइनॉप्सिस। होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि रिवीजन बाद में साइनॉप्सिस की होती है और रिवीजन ज़्यादा भी होगी, कितनी बारी नंबर ऑफ टाइम्स भी हो जाएगी, and it will take less time of you to revise. Book को आप बार बार नहीं पढ़ सकते, और ये भी आप समझना पड़ेगा जितनी बारी रिवाइज कर रहे हो उतना टाइम आपका लेना रिवीजन का वो कम होता जाता है रिवाइज करने के लिए। तो इसलिए हमेशा करें क्या, कॉपी पेन जब भी पढ़ें कुछ भी, हाथ में पेन होना चाहिए, पेंसिल होना चाहिए। जो जो पढ़ रहे हो एक पैरा ख़त्म होता उसका क्या लिखा साइड पे लिख दो, या एक स्टेप नोट्स रखो कुछ ना कुछ पेज, इस पूरे पैराग्राफ में क्या था अपने वर्ड्स में, फिर अगले पैरा में क्या था अपने वर्ड्स में, और फिर उसका एक माइंड मैप बनाइए एक पेज पे, स्ट्रक्चर। नोट्स बनाना इसको कहते हैं। नोट्स बनाना इसको नहीं कहते कि आप जो लिखा उसी को ही कॉपी करते जाएं। ये मेरे भाई, ये जब एमए भी कर रहे थे तब भी होली होली समझ आया था। जब आप करते क्या हो, प्रेजेंटेशन बनाते हो, तो प्रेजेंटेशन का मतलब ये थोड़ा कि जो लिखा हुआ सारा आप स्लाइड्स में डाल दो, then it's not a presentation. Presentation means just making up flow charts, putting up the things and then you explain it. Explain आपके अंदर से आता है अगर आप अंडरस्टैंड कर चुके हो। अगर अंडरस्टैंड नहीं करें तो आप एक्सप्लेन ही नहीं कर पाएंगे, तो आप वो स्लाइडें पढ़ते जाएंगे, यहीं से आपको समझ आता है। सेम आपके नोट्स होने चाहिए, आपके सामने पॉइंट होगा उसको आप इलस्ट्रेट कर पाएँ, आप उसके ऊपर बोल पाएँ कि ये ये चीज़ें हैं, बस वो पॉइंट आपको पता हो। ये चीज़ होती है जी हमारा नोट्स।
बहुत अच्छे से, क्योंकि सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है GS is too vast. You have to make the notes and you have to revise it at least 3 to 4 to 5 times before you are sitting in the exam, so that you are able to relate the things. क्योंकि यार यूपीएससी के पेपर में सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता है क्या, जो कंपटीशन में वो पॉइंट आपको याद होना चाहिए। जब हम कॉलेज के पेपर देते वो पॉइंट मिस भी हो जाए, हम इधर उधर कहानी लिख के आ जाते, नंबर मिल जाते थे। पर यहाँ पर नहीं भाई, पॉइंट पूरा याद होना चाहिए। तो वो याद करने का तरीका वो आपको सभी को भी समझ आ जाए, एक पैरा का एक मेन पॉइंट है वो पता होना चाहिए। तो उसके लिए साइनॉप्सिस बनाना ज़रूरी है, लेकिन बनाना कैसे ये सभी को समझ आ गया होगा। रीडिंग 2-3 सोर्सेज की भी कर रहे हो तो उनमें नोट्स में आप ऐड भी कर सकते हो। अंडरस्टैंडिंग, ये कॉन्शियसनेस चाहिए जी। So that is all for today. I hope you people understood how to make up the notes. Thank you.